नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग जानेंगे मुगल पीरियड के बारे में, जो 1526 के पानीपत की प्रथम लड़ाई से शुरू होकर अठारह के क्रांति तक राज किया। इस वंश का प्रतिष्ठाता babur और अंतिम शासक बहादुर शाह जफर थे। विलियम डालरिम्पल की दो इंपॉर्टेंट किताब द लास्ट मुगल और द कोहिनूर से हमें मुगल इतिहास का बारे में बहुत कुछ जानने को मिलता है। इस समय सूराट को बाबुल मक्का यानी गेट ऑफ मक्का के नाम से जाना जाता था। दौलत खां, आलम खां, राणा सांगा सब मिलके babur को दिल्ली लूटने का न्योता दिया था, ताकि babur दिल्ली लूटे और इब्राहिम लोदी को मार के चला जाए और वो लोग दिल्ली में अपना कब्जा जमाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। चौदह सौ तिरासी में, ठीक है, फोर्टीन एटी थ्री में उज्बेकिस्तान का फरगना वैली में babur का जन्म हुआ। उनका पूरा नाम जाहिरुद्दीन मोहम्मद babur था। उनका पिता उनका पिता का नाम क्या था? उमर शेख मिर्जा। ये क्वेश्चन में आता है, ठीक है। पिता उमर शेख मिर्जा जो कि तैमूर लेम का वंशधर था और माता चंगेज खान का वंशधर था। babur का परिवार चागदाई तुर्की जाति से थे। babur का ऑटोबायोग्राफी तुजुकी बाबरी या Baburnama one of the best autobiography में से माना जाता है। उन्होंने ये किताब चागदाई तुर्की भाषा में लिखी थी। अब्दुल रहीम खानी खाना ने बाद में इसे फारसी में ट्रांसलेशन किया। babur का जन्म ये फरगना जिला में हुआ, फरगना वैली में हुआ और समरकंद, ताशकंद, ठीक है, ये सब जगह पे वो बहुत बार कोशिश किया कि राज करे, लेकिन उसको कुछ ना कुछ उपाय करके भगाया दिया जाता था। लास्ट में वो काबुल को विजय पाया, ठीक है, और वो बादशाह का उपाधि लिया। हालांकि उनका जो पिताजी लोग हैं वो लोग क्या करते थे, वो मिर्जा का उपाधि लेते थे, लेकिन ये वैसा नहीं किया, ये इन्होंने बादशाह का उपाधि लिया और अपना ज़िंदगी का ज़्यादातर काबुल में ही वो शासक मतलब बने रहे। जी, जीवन का अपना अंतिम जो चार साल है वो इंडिया में दिल्ली सल्तनत पे राज किया, मतलब मुगल वंश का प्रतिष्ठा होने के बाद। वो कभी आए थे पंजाब को लूटने, मतलब पंजाब में अपना कब्जा और अधिकार जमाने, लेकिन वहाँ पे नहीं जमा पाए, ठीक है। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें बात करेंगे babur के लड़े गए इम्पोर्टेंट युद्ध के बारे में। Thanks for watching.